हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि मार्केट में एग्जैक्टली चल क्या रहा है, ठीक है, और क्या हमें यहाँ पर बेच देना चाहिए। क्यों? क्योंकि आज देखोगे तो MIDCAP लगभग 500 पॉइंट और निफ्टी 50 192 पॉइंट्स और स्मॉल कैप में लगभग 50 पॉइंट की गिरावट होती हुई दिखाई दी। तो एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, क्या बेच देना चाहिए, क्या बेच के निकल जाना चाहिए, या फिर वेट करना चाहिए फिर उसके बाद, या फिर लेते रहना चाहिए अगर है तो, अदरवाइज वेट करना चाहिए। तो क्या करना चाहिए एग्जैक्टली पूरा आइडिया मैं आपको यहाँ पर देता हुआ नजर आऊंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे, है ना, और आप यहाँ पर चीज़ों को समझ सके। मैं एक आपको लॉजिकल आंसर देना चाहूँगा, फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा। बाकी चैनल को SBIRE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ऑल की, और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। लाइक कमेंट शेयर करिएगा और याद रखिए वीडियोस बनाई जाती है, सीखिए इनसे कि किस तरीके से शेयर को चूज किया जाता है। और अगर आप सीखना चाहते हैं रियल में बारीकियां सीखना चाहते हैं और सीरियस है स्टॉक मार्केट को लेके, ठीक है, स्टॉक मार्केट में वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। ओके, यहाँ पर कॉन्टैक्ट करिए, कोर्स करिए हमारे साथ, basics to advance technical research fundamental, कब लेना है कब बेचना है, ठीक है, पूरा एक आइडिया मिलता हुआ नजर आएगा। बीस हजार रुपए का कोर्स है, एक बार कोर्स कंप्लीट किया पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है और इस कोर्स को करने का दुनिया की किसी भी मार्केट में जाइएगा, काम करिएगा, पैसा डेफिनेटली बनेगा। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ देके WhatsApp group में यहाँ पर ऐड हो सकते हैं, जहाँ पर मैं अपने अच्छे अच्छे स्टॉक्स वहाँ पर डालता रहता हूँ। ओके, और अगर किसी को साथ में काम करना है और सीरियस है कि हाँ अच्छा खासा पैसा वो मार्केट में बनाना चाहता है और पोर्टफोलियो चार लाख या पांच लाख या पचास लाख एक करोड़ जितना ही बड़ा पोर्टफोलियो, ठीक है, कम से कम चार पांच लाख होना चाहिए, तो यहाँ पर आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करना, ठीक है, साथ में मिलके आपको मैं आपको बता सकता हूँ कि कहाँ पर एंट्री ले सकते हैं, कहाँ पर बेच सकते हैं, ठीक है, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होगी वो हम ओवर द फोन बात कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो आप देख सकते हैं एक अच्छी खासी गिरावट दिखाई दी, और अगर मैं यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू पे जाता हूँ और निफ्टी का चार्ट यहाँ पर निकालता हूँ तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि एक अच्छी खासी गिरावट मार्केट में आज की डेट में होती हुई नजर आई थी, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक करके हम देख लेते हैं, फिर इसके बाद रीजन भी जानेंगे और फिर क्या हो सकता है वो भी हम जानेंगे। तो यहाँ पर देखिए शेयर ने एक ऑल टाइम हाई बनाया, लगभग बीस हजार को क्रॉस किया और उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट। तो जब भी यहाँ पर याद रखिए चीजें हाई पे पहुंचेगी, ठीक है, तो एक गिरावट जरूर आएगी, इस चीज को हमेशा मान के चलिएगा। और वो गिरावट क्या होगी, वो गिरावट होगी केवल कंसोलिडेशन, वो गिरावट होगी एक रिट्रेसमेंट। ओके, और आप सोचोगे कि गिरेगा और गिर के बिल्कुल ही यहाँ पर का मैं देख रहा हूँ काफी इधर उधर ट्विटर पे देख रहा हूँ और अलग अलग जगह पर देख रहा हूँ, लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं सोलह हजार पे आ जाएगा, कोई कह रहा है आठ हजार पे आ जाएगा, कोई डिफरेंट डिफरेंट बातें कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले लॉजिकल आंसर में यही है, जो आठ हजार का सपना देख रहे हैं, ठीक है, तो वो सपना ही रहेगा। टिल that अगर कोई बड़ी क्राइसिस नहीं आ जाती, ऐसी क्राइसिस इसके बारे में हमें पता नहीं है, लाइक कोविड, ठीक है, कोविड नया था, मार्केट में गिरावट हुई, वो एक ऑब्वियस बात थी, ठीक है। अभी जो प्रॉब्लम चल रही है वो किस चीज की चल रही है, वो चल रही है अलग प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम चल रही है पहले उससे रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप, यहाँ पर हम डालेंगे, ठीक है, ब्रेंट। ओके, ब्रेंट क्या है, एक ऑयल का टाइप होता है, CRUDE OIL ब्रेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आप जा, यहाँ पर जाओगे ना ब्रेंट CRUDE OIL, तो आपको पता चलेगा कि ये अपने जहाँ से नीचे से भाग रहा है, ठीक है, अच्छा खासा भागता हुआ नजर आ रहा है और अच्छी खासी जंप लगभग 30-35% की यहाँ पर जंप होती हुई नजर आई है, ठीक है। और ऑल टाइम हाई की बात करें, जैसे दूसरे चार्ट चलते हैं ना, वो भी यहाँ पर चार्ट चलते हैं। बाकी ओपेक जो यहाँ पर सऊदी अरब है, ठीक है, वो यहाँ पर प्रोडक्शन नहीं बढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं इस चीज़ से डिफिकल्टी आएगी। क्यों? क्योंकि दुनिया में जितनी भी काम हो रहा है और, और स्पेशली भारत जैसे देश के लिए, जहाँ पर हम बाहर से क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर तेल को ला, यहाँ पर मंगाते हैं और उसी से अर्थव्यवस्था चलती है। आप देख रहे हो गाड़ियों में भी चाहिए, ठीक है, भारत में यहाँ पर खड़े खड़े ट्रैफिकों में कितना आ, लीटर तेल यहाँ पर आ, वेस्ट हो जाता है, वो आप सबसे चीज़ समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें, ये अभी मुझे लगता है थोड़ा सा यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा, बट इसमें नेगेटिविटी बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही है। ये यहाँ से शायद और भी ऊपर जा सकता है, 98 तक भी हो सकता है, और अलग-अलग रिपोर्ट तो आ रही है कि 150 तक भी हो सकता है, तो 150 तक भी हो सकता है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। बट जब ऐसा होगा तो ऑब्वियस सी बात है अमेरिका सऊदी पे भी प्रेशर बनाएगा, ठीक है। और आपको पता ही है यूक्रेन वॉर <coughs> और जिस तरीके से सैंक्शन लगाए जा रहे हैं, ठीक है, रशिया पे, और रशिया यहाँ पर वर्ल्ड का एक बहुत बड़ा यहाँ पर अगर बात करें ऑयल एक्सपोर्टर है, तो सब चीज़ें हमें समझनी होगी, ठीक है। उसने इराक पे लगा रखा है, इराक पे सैंक्शन लगा रखा है, इराक पे यहाँ पर पेट्रोल है, तो अगर ऐसा होता रहेगा तो फिर चीज़ें कैसे चलेगी? तो चीज़ों को दुनिया को ही चेंज होना पड़ेगा, ठीक है। वो उसकी बातें हम नहीं करेंगे, हमें नहीं पता दुनिया कैसे चेंज होगी, बट फिर भी अगर हम यहाँ पर देखें तो ब्रेकआउट होते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर ये यहाँ पर अगर इसने 95.5 और 96 के ऊपर चलना शुरू किया, फिर ये 98 का लेवल है, ठीक है, फिर एक 104 और फिर शायद 125 130 तक भी ऑयल का प्राइस जा सकता है। और ये जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं भारत पे भी असर पड़ता हुआ नजर आएगा, चीजें महँगी नजर आएगी, फिर रिजल्ट खराब होते हुए नजर आएंगे, फिर वो एक दूसरे पे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर ही आएगा, वो आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इंडिया यहाँ पर गिर रहा है, एज वेल एज फेड की मीटिंग्स, ठीक है। फेड कह रहा है longer for high, higher for longer means जो इंटरेस्ट रेट है वो एक बार बढ़ सकते हैं और बढ़ने के बाद एक साल तक वो रह सकते हैं, तो वहां से चीजें थोड़ी सी यहाँ पर ठीक नहीं हो पा रही है। तो ये सारी की सारी चीजें प्रेशर बना रही है INDIAN MARKET पे, ठीक है। तो अब इसी वजह से आप देखोगे तो यहाँ पर जो अमेरिका का इंडेक्स है DOW JONES, ठीक है, जिसमें 30 शेयर यहाँ पर शामिल होते हैं, उसमें एक अच्छी खासी गिरावट आप देख सकते हैं लगातार होती हुई नजर आई। ये ऑलरेडी निफ्टी से काफी पीछे चल रहा है। इसका हाई की बात करें तो हाई लगभग लगभग थर्टी, थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास है, बट स्टिल यहाँ पर देखिए कोशिश करता है, बट फेड की मीट, अलग अलग टेंशन्स, वो यहाँ पर इसे नीचे की तरफ खींच लेती है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं, एक पॉजिटिव कैंडल बनाती हुई नजर आया है यहाँ पर ये Dow Jones. अगर ये यहाँ पर क्रॉस कर देता है लगभग, अगर मैं यहाँ पर बात करूं तैंतीस हजार सात सौ इकतीस रुपए इकतीस का जो लेवल है, अगर ये क्रॉस कर देता है और ऊपर चलने लग जाता है इस रेड लाइन से लगभग लगभग थर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर ये चलना शुरू कर देता है, तो यहाँ पर एक तेजी हम समझ सकते हैं जो कि इसे शायद पैंतीस हजार तक और फिर पैंतीस हजार छह सौ और सात सौ पॉइंट तक ले जा सकते हो। और एक और बार ब्रेकआउट हुआ तो फिर इसका लेवल फिर नेक्स्ट क्या है, फिर तो ये ऑल टाइम हाई की तरफ जाएगी। बट ये इतना ईजी नहीं रहेगा। आज यहाँ पर आप देखोगे तो अभी ये मार्केट चल रहा है 130 तक ये चलता हुआ नजर आएगा, तो आप यहाँ पर देख लेना कि यहाँ पर एग्जैक्टली किस तरीके से बिहेव कर रहा है, पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और ये पॉजिटिव इंपैक्ट कहीं ना कहीं हमारे मार्केट पर भी कल असर डाल सकता है। अब आप सोचे कहेंगे कि यहाँ पर आ, ये नेगेटिव था हमारा Dow Jones, बट स्टिल हम देखें तो अच्छी खासी रिकवरी होती हुई नजर आई। तो हमारा मार्केट क्यों गिरा था? तो हमारे मार्केट की बात करें तो आज हमारे मार्केट में क्या था, एक्सपायरी थी, ठीक है, थर्सडे था, एक्सपायरी थी, और जब भी एक्सपायरी होती है निफ्टी की तो कभी वहां पर गिरावट आती ही आती है, ठीक है। तो उसका हैंगओवर यहाँ पर ज्यादा था, जिस वजह से आप देख रहे हो ये नीचे आता हुआ दिखाई दिया, बट ये नेगेटिविटी मुझे नहीं दिखाई देती, ये मुझे रिट्रेसमेंट दिखाई देता है। ये मुझे दिखाई दे रहा है कि अपने ब्रेकआउट, जो ब्रेकआउट लेवल था, अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ ना तो आपको पता चलेगा यहाँ पर जो ब्रेकआउट लेवल था, ठीक है, उस ब्रेकआउट लेवल को ये रीटेस्ट करने के लिए आता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ से देखिए ये दोबारा ऊपर गया था, तो ये शायद उन्नीस हजार दो सौ सत्तावन तक ये आ सकता है और उसके बाद बाउंस बैक दे सकता है। और अगर इसे तोड़ता है ये लेवल, ठीक है, तो फिर सीधे हम यहाँ पर समझेंगे कि अठारह नौ सौ का लेवल यहाँ पर आता हुआ दिखाई देगा। फिर हम यहाँ पर सोचेंगे कि अठारह छह सौ का भी लेवल आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। और फिर उसके बाद तो ऊपर जाना ही जाना है। बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अभी थोड़ा सा मार्केट में करेक्शन दिखाई दे रहा है, तो हो सकता है कल भी मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा गिरे और फिर उसके बाद बाउंस बैक आ जाए, और डिपेंड Dow Jones पे। तो Dow Jones पे क्या रखना है, नजर रखनी है, जैसे कि मैं हमेशा आपसे कह ही रहा हूँ। अब दूसरी बात क्या करें, दूसरी और इंडेक्स को भी देख लेते हैं। तो हम अगर बात करें NIFTY MIDCAP की, तो मिड MIDCAP में देखोगे लगभग 1.32 ये अच्छा खासा गिरता हुआ नजर आया, और इसमें तेजी भी सबसे ज्यादा हुई है। यहाँ पर देखो ना, यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था और इसके बाद कहाँ पहुंचता हुआ नजर आ रहा है, चौबीस परसेंट जो टारगेट हमने दिए थे वो टारगेट होता हुआ नजर आया, फेक ब्रेकआउट दिखाया, चीजें गिरती हुई नजर आई और 536 पॉइंट की यहाँ पर गिरावट। ये एक सपोर्ट पे चल रहा है, ठीक है ना। अगर ये यहाँ से टूटता है तो फिर सीधे यहाँ पर उनतालीस हजार छह सौ चालीस का लेवल है और उसके बाद और नीचे की बात करें तो फिर उनतालीस हजार का लेवल यहाँ पर दिखाई देता है। तो ये एक क्रिटिकल है, तो इसलिए MIDCAP वालों को शायद थोड़ा सा यहाँ पर चिंता करनी चाहिए। बट बात करें स्मॉल कैप की, तो स्मॉल कैप तो आज भी पॉजिटिव था, बट क्या हुआ कि सारा मार्केट गिरने लग गया, तो जिसकी वजह से हमारा जो स्मॉल कैप है ना, स्मॉल कैप वो थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिखाई दिया। तो जिसकी वजह से आप देखोगे कि चीजें और यहाँ पर जबरदस्ती खींच के लेके आए, बट सपोर्ट के पास है, ठीक है। अगर ये गिरता है तो एक रीटेस्ट होता हुआ नजर आ सकता है। आप यहाँ पर देखोगे तो ये देखिए यहाँ पर दो हजार में हाई बनाया था, उसे ही रिटेस्ट करने के लिए नीचे आ सकता है। और अगर ये आता है 600 पॉइंट यहाँ पर गिरावट होती है, ठीक है, तो याद रखिएगा ये अच्छा सिग्नल होगा यहाँ पर खरीदने का। और उसके बाद जो बाउंस बैक होगा ना, तो और अच्छा खासा होगा, ते-, तेरह हजार तक दोबारा जाएगा। और तेरह हजार के बाद यहाँ पर जो आप देख पा रहे हो ना, तो यहाँ पर रिवर्स हेड एंड शोल्डर या कप विद हैंडल पैटर्न भी कह सकते हो, पंद्रह हजार छह सौ सत्तासी का टारगेट आ रहा है, अगर MIDCAP में आया इसमें भी आएगा। तो ऐसे टारगेट यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं कि एग्जैक्टली करना क्या है। तो देखिए निफ्टी फिफ्टी की अगर बात करूं तो देखिए जो DOW JONES, जो यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स है अच्छे अच्छे, टीसीएस, इन्फोसिस, वो आपको पैसा बना के वैसे भी नहीं दे रहे, ठीक है, पंद्रह बीस परसेंट के रिटर्न देंगे, डिविडेंड देंगे, that's it, और कुछ नहीं। और वो भी यहाँ पर द-, पाँच साल दस साल रखोगे तब, ठीक है। आपको अच्छा पैसा बनाना है तो आपको MIDCAP और SMALLCAP की तरफ जा, जाना पड़ेगा, उधर की तरफ आपको निगाहें बनानी पड़ेगी, वहीं के शेयर आपको देखने पड़ेंगे, ठीक है। और मुझे पूरा भरोसा है कि निफ्टी अगेन आउट परफॉर्म करेगी, ठीक है। थोड़ा बहुत अज-, अब दोबारा क्राइसिस आते हुए दिखाई देंगे यूएस में, दोबारा वो कुछ ना कुछ यहाँ पर अपना, अ, सुपर पावर है तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को मैनेज कर लेगा, वो मैनेज कर लेगा तो हमारे सारे दुनिया के मार्केट यहाँ पर ठीक हो जाएंगे। तो आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, ठीक है। आप या तो अपने शेयर्स को यहाँ पर बेच सकते हो, बेच के चुपचाप वेट कर सकते हो और, अ, दोबारा बाउंस बैक का वेट कर सकते हो। और बाउंस बैक कब हो जाएगा आपको भी नहीं पता चलेगी, क्यों? क्योंकि अगर आप सोच रहे हो मार्केट गिर रहा है और उसकी वजह से शेयर गिर रहे हैं तो ऑब्वियसली गिर रहे हैं, बट मार्केट भागेगा और आपके शेयर, अ, पता चले उससे पहले ही यहाँ पर ऊपर के लेवल पे निकल लिए। आज भी देखोगे तो ऐसे शेयर्स मेरे यहाँ पर वॉच लिस्ट में ऐड है जो कि पाँच परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट यहाँ पर भागते हुए नजर आए हैं। तो शेयर्स अलग चीज है, इंडेक्स अलग चीज है, तो आपको दोनों तरफ से यहाँ पर देखना पड़ेगा, ठीक है। आपको अलग तरीके से सोचना पड़ेगा और नजरिया थोड़ा सा बड़ा रखना पड़ेगा। बड़े का मतलब ये नहीं है कि आप पांच साल दस साल रखें, पांच दस साल की तो गारंटी किसी की नहीं है, बट स्टिल आपको छह महीने और एक साल का नजरिया कम से कम रखना पड़ेगा अपने स्टॉक्स में, या फिर बेच के चुपचाप कैश पे रहो, दोबारा ऊपर जाए फिर यहाँ पर बाई कर लो, वो भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। या बीच बीच में ढूंढते रहो कि कौन सा शेयर यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है, उसमें आप यहाँ पर अपनी पोजीशंस बना सकते हो एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ, या तो फिर, अ, छोटा सा लॉस लेके निकलना या फिर अच्छा खासा प्रॉफिट लेके निकलना। तो आपको जानने है कौन से अच्छे स्टॉक्स है, ठीक है, किस तरीके से काम करना है। हम, हम भी यहाँ पर लेके बैठे हुए कौन से स्टॉक्स हम बाई कर रहे हैं, कौन से से-, सेल कर रहे हैं, यहाँ पर आप कर सकते हो इन नंबरों पर पिंग, ओके, साथ में यहाँ पर मिलके काम कर सकते हो, ठीक है। आपको बेस्ट ही मिलेगा यहाँ पर रिजल्ट, बेकार रिजल्ट नहीं मिलेगा। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। और मुझे नेगेटिविटी नहीं दिखाई देती। MIDCAP गिर सकता है, निफ्टी फिफ्टी गिर सकता है, उसके साथ साथ यहाँ पर SMALLCAP में थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है। अगर आती है ये पॉजिटिव मानूंगा मैं, इसे, इसे नेगेटिव नहीं मानूंगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से बाउंस बैक होगा और बाउंस बैक जब इस तरीके का रिट्रेसमेंट लेके बाउंस बैक होता है ना, वो बाउंस बैक बहुत ऊपर जाता है। So thank you so much, God bless.